हेल्थ पर कर रहे हैं, हेल्थ पर केवल 5% खर्च कर रहे हैं, यह सुराज की बात की गई थी, अगर हम देखे तो यह चुनावी मुद्धे बाती है, होस्पिटर यह लोग बनाने को तयार नहीं है, 29 जोन के अंदर 60 गर्मेंट स्कूल आते हैं, और 60 गर्मेंट स्कूल के यह सोतेला पन है, दोगला पन अगया है, लेकिन पानी का मसला अगर है, तो पानी के लिए बिल्कुल भी कोई मेहनत करने को तयार नहीं, नहीं हमारे MLA सहाब, ना कॉंसलर सहाब, या समीर भाई, M.C.D. का अलेक्शन दिल्ली में करीब है, आखला में जो हालात हैं, जो के तु हैं, लोग बार-बार सोसिल मीडिया के जरी अपनी नाराज की जता रहे हैं, अब क्या लगता है कि आखला में क्या क्या चीज़े होनी चाहिए, क्या क्या हो रही हैं, और खासकर दिल्ली में कैसे M.C.D. चुना को देखते हैं? अब मसला ये है कि इलाके को किस तरीके का नुमाइंदा चाहिए और इलाके नुमाइंदे के साथ उस नुमाइंदे ने क्या काम किया है इलाके के लिए? या इलाके में जो इस वक्त कॉंसलर है या MLA है उनकी क्या एक्टिविटीज रही है असल नजर दाना उन पर है तो अगर हम बात करते हैं MLA की अगर हम प्रसासन की बात करते हैं तो जो हमारा प्रसासन है SDM प्रसासन की तरफ से ओकला विदान सबा के लिए 4,000 करोड का बजट पेश किया जाता है और उस बजट के अंदर हम देखेंगे सब से ज़्यादा जो खर्च होता है हमारी विदान सबा के अंदर लगबग 18% सिस्टम के उपर खर्च करते हैं सिस्टम यानि जिसमें ये होल्डिंग्स लगाते हैं या अपने बड़े बड़े प्रोग्राम्स करते हैं इसके अलावा अगर ये खर्च करते हैं तो एजूकेशन पर खर्च करते हैं इडुकेशन पर कितना खर्च हो रहा है हम लोग आप लोग सब अच्छे से जानते हैं अगर हम बात करें हेल्थ की तो जो SDM के जरीय बिल पास होता है उसमें सब से कम खर्चा जो यह लोग कर रहे हैं वो हेल्थ पर कर रहे हैं एल्थ पर केवल सुराज रखेंगे सुराज का मतलब यह होता है कि दिली के अंदर एक महुला समीती जो है वो गठित की जाएगी और महुला समीती खुद बैठकर अपने अपने महुले और इलाकों की बिल तैयार करेगी इलाकों का काम बताएगी किस एरिये में कितना काम करना है किस एरिये मे के लिए कहां पर कितना खर्च है यानि यह सोराज की बात की गई थी यह सोराज की बात की गई थी अगर हम देखे तो यह चुनावी मुद्दे बनकर रह गए हैं यह चुनाव से पहले इस तरह की इन्होंने बात की लेकिन चुनाव जीतने के बार अब हम हम लोग अच्छे से देख रहे हैं कि कोविड के दोरान कितने पैसेंट कितने हमारे विदान सभा के अंदर लोगों ने अपनी जान गवाई है सिर्फ हो सिर्फ ऑक्सिजन ना मिलने की वज़ा से ये तो सुकर रहा है कि हमारे इलाके के सोसल अक्टिविस्ट और अलग-अलग और्गनेजेशन के एक्टिविस्ट और कुछ पॉलिटिकल्स लोगों ने भी जो कोविड पेसेंट थे उन लोगों की घर घर जाकर रासन हो या ओक्सिजन हो या दवाईयों होर तरह से उनकी मदद की और उन लोगों को बचाया तो यह बहुत अफसोसनाक बात है कि वादे क्या क्या किये गए अब तक बन कर तयान नहीं होगा ना उसकी कोई अभी ऐसी उमीद भी है लग रहा है देखे होस्पिटल बनने की हर बार जब जब चुनाव आते हैं चुनावी रणीतियां लेकर लोग मैदानों में उतरे हैं बाते करेंगे बयान बाजी करेंगे कि हम लोग होस्पिटल बन लेकर लेकर जब झायां नहीं है चुनावी मैदान में अगर मैं बात करूं हमारे सारे नुमाहिंदे होर्डिंज पॉस्टर के जरिये खुद को पर् मोर्ड करने का काम कर रहे हैं जिस तरह से सोराज की बात अभी हमने आपसे बताई तो क्या जो हमारे दावेदार हैं इस वक्त कॉंसलर के लिए उन लोगों का सवाल नहीं बनता कि भाई आपने सोराज की बात की थी हमारे इलाके में क्या काम होना नहीं होना है वो सवाल करने को तयार नहीं है आप नाले रोड को देखेंगे पार्के के नाम पर किस तर उसमें उसको सुओर के अंदर गूम टे हुए नज़र आते हैं पार्क को पूरी तरह से सुओर के अंदर बदल दिया गया है हमारे इलाके के लोग लोगों के लिए डस्ट भी नहीं है जो बात यहां पर की गई कि महले के लोग तै करेंगे कि हम लोग यहां पर इलाके के लोगों के कहने से ही काम करेंगे लेकिन मजबूर हैं इलाके के लोग मजबूर हैं घर की अपनी लैटरीन और सबजी कटी हुई सबजियां और जितने भी गलत उल्टे सीधी चीजे होती हैं वो थेली में लाते और वो जिसकों पार्क का नाम दिया गया है उस जगागा पर फेक दिया जाता है क्या सवाल नहीं बनता है इन कॉंसलर के दावेदारों का कि ये आखिर ऐसा क्यों हो रहा है बात करेंगे कि हम चुनावी मैदान में हैं और हमने पार्क को साफ कर दिया है मैं वीडियो बना कर दिखा सकता हूँ कि पूरे रोड़ का क्या हालचा क्या हालात इस वक बना रखी है अब जब बात करेंगे आखिला में एज्यूकेशन की स्कूल की तो आपको क्या लगद है कि स्कूल आपके ठीक ठाक काम कर रही है इसकूल मतलब जितने की जुरुरत है उतनी है कैसे काम कर रही है जी जी देखिए इसकूल की बहुत अच्छी आपने बात कही है सकूल का मामला हम लोग देखेंगे इस वकत हम खास करके जो दिल्ली हमारा जो ओकला है वो दिल्ली जोन 29 में आता है और जोन 29 के अंदर दिल्ली के 60 गवर्मेंट स्कूल आती है ये बात मैं बहुत ही बारीकी की बात आपको बता रहा हूँ MCD की बात है और स्कूल वाली जो बात है बहुत बारीकी की बात है इसको समझने की जरुवत है दिल्ली के अंदर हमारा ओखला 29 जोन में आता है और 29 जोन के अंदर 60 गवर्मेंट स्कूल आते है और 60 गवर्मेंट स्कूल के अंदर जो 29 जोन में ओखला आता है जिसको सिर्फ औ अब हम इसकूल की हालत की बात करते हैं। अब हमने क्या बताया कि 60 स्कूल आते हैं और हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ दो इसकूल दिये गए हैं और उन दो इसकूल में भी जो हमारी टीचर है किस तरह से आखिर क्यों ऐसा दोगला विहवर क्यों हो रहा है क्या यह नहीं चाहते कि हमारे ओखला विधान सभा के मुस्तक्विल जो है उनकी अच्छी तालिम हो वो अच्छा पढ़ लिखकर आगे बढ़ें नहीं चाहते हैं दिली सरकार भी मुझे नहीं लगता कि नहीं चाहती है कि आखिर क्यों उनकी ही डूटी वहाँ पर रखी गई है हम देखेंगे कोविड के दोरान ओनलाइन क्लास स्कूल तो बंद कर दिये गए हैं बट ओनलाइन क्लास होने के बाद भी जादा तर टीचर को भेट दिया गया कोविड की डूटी पर तो इससे हमारे बच्चों का मुस्तक्विल बहुत जादा खराब हो रहा है बहुत जादा खत्रे में पड़ा हुआ है इसलिए इलाके के जितने भी हमारे नुमाइंदे हैं चाहे वो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हों या सोसल एक्टिविस्ट हों या जो दावेदार इस वक्त चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं वो सवाल करें इस चीज़ पर सवाल करें कि आफिर ऐसा क्यों हो रहा है हमारे ही ओखला के उनने बताया कि 29 जोन में हमारा नाम आता है और 29 जोन के अंदर आखिर सिर्फ ओखला के अंदर ही दो स्कूल सबसे पहला भेद तो यह हुआ कि सिर्फ दो स्कूल दूसरा भेद यहां पर यह हो रहा है कि दो स्कूल होने के बावजूद भी 80% टीचर को कोविड की जूटी पर अभीतक बीली से बाहर उनको लगा रिखता है तो हमारे बच्चों के लिए इस तरह से मंसेशब यह दोगला भिया constitu नहीं है इतने सालों में अब तक पीने का पानी नहीं है या सबसे परा मुद्दा है आपको क्या लगता है कि मतलब यह मुद्दा खास बनेगा देखें यह पानी वाला जो मसला में यहां पर नाइटी टू से रह रहा हूं शायन बाग में हर बार जब जब चुनाओ आते हैं पानी का म प्लेंट डरने वाली है और बहुत जल्द इलाके के लिए पानी आ जाएगा जबके ऐसा होता नहीं है इस बार भी ठीक ऐसा ही इलाके के अंदर आप जाएंगे दोरा करने के लिए तो महां भी सड़कों को पूरी तरह से तोड़ दिया गया है लेकिन पानी का मसला अगर है तो पानी के लिए बिलकुल भी कोई मेहनत करने को तयार नहीं नहीं हमारे MLA सहाब ना कौंसलर सहाब या हमारे जो विपक्स के लोग है यहाँ पर जो अलग-अलग एजेंडों को लेकर कभी जंतर मंतर पर जाते हैं कभी 40 पूटे से ओकला हेड तक जाते हैं इस तरह के धर यहाँ है, इजुकेशन होनी चाहिए, лекITH होना चाहिए, स्कूल होना चाहिए और जो गौर्मेंट से उकला विदान सबा के लिए बजट दिया जाता हो, उस बजट पर डिसकसन होना चाहिए या जो गौर्मेंट die यहाँ पर बताया थे, कि यहाँ पर सोराज हम लागू करे वो कोई भी पॉंसल और उम्मीदवार तयार नहीं है ये बेहद अफसोस की बात है इसलिए हालात बस से बत्तर होने की सिर्फ वो सिर्फ वज़ा है कि हमारे इलाके की जो नुमाइंदे वो अपने इलाके को बहतर बनाने की गोर्व फिकर नहीं कर रहे हैं लहाजा आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी एक्टिविस्ट को चाहे वो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हो या सोचल एक्टिविस्ट हो मुद्दो की बात करें जनता को गुमरा करने की बात ना करें